तो आज का जो मैच है इसके बार में रिव्यू करने वाला हूं उसके पहले मैं टेलोग कहूंगा कि जो दिखता है वो सही नहीं होता है और जो नहीं दिखता है वो हमेशा सही होता है इसका मतलब है जिंबाबर आजम यानि कि जो नंबर वन ओडिया बैट्समन है जो कि वो सह में सही नहीं है तो उसका आज रिजल्ट पता ही लग गया होगा सभी को पर्टिकुलर्ली पाकिस्तान यानि कैशलस्थान फैन्स को भी पता हो गया होगा कि उनके प्लेयर्स का क्यपासिटी और केपबलीटी तो परफॉर्म अंडर प्रेशर कितना है करके बिफॉर दे वर्ल फैन्स को ऐसा कहते सुनता हूं मैं उनसे यही कहता हूं गोष्ट खाने से सिर्फ पाद आता है गाईस तगड़े नहीं होते हो आप साइंटिफिकली यही है कि गोष्ट अगर खाने से पाद ज्याद आता है ना कि आपका जो ताखत बंढने की कोई गैरेंटी नहीं है बोलिंग लेनप जो कि मोसली में पाकिस्तान फैंसी है से कहते हैं सबी तो नहीं कहते है उनका जो पाकिस्ट सो काल्ड बेस्ट बोलिंग अटाक एगेंश्ट 356 आज टोटल हमने कर दिया है उनके अगेंश्ट और सिर्फ दो ही दो विकेट ले सके वो भी रोहित शर्मा ने मैं ऐसे ही सोचा होगा चल या राउट ही हो जाता हूं करेंगे ऐसे ही कि गिफ्टेड अभी दो विकेट ना कि वोस लाइक कन्विंसिंग आउट ऐसा कुछ नहीं है और अगें वो तो सेकेंड डिस्मिसल भी था शुबमंगिल का वो भी कुछ खास नहीं था उस लो बोल ड करें किंग एक और रियल प्रेशर उंदेर में परफॉर्म करते हैं व क्या कोमिल पाउरrant का नहीं कि कहेंगे कि हारी शरोप ने ङालने को र्यल रीजन में मतता करता हूं वह ना कि वह इंजट था वह डर गया था कई वह बागी का पांच और करके सवरन ना दे दे करके तो आप तुम्हारे पीसी बोगत कहता हूं कि आप लोग एक आप लोग जो है रियल डर्पों को रही बाद जिंबाबर आजम की जो कि अबाउट हुआ है दसरन में व वह भी पी और आजम कोड कर सकता है मतलग अजिंबाबर आजम एक घंटेगा किंग है यहाज आप सभी को साबित हो चुका होगा पतिकुलर्ली जो कि वो पाकिस्तान के क्रिकेट फांस तो क्यों के हैं कि रियल किंग जिंबाबर आजम करके टो रही बात बाज की तो यिटर अंद में ही कहना चाहूंगा जिबाव राजम को की यू आर जस्ट अ मिन्नो बैशर एन अस्ट्योपेट एन सिली कैप्टन मिलते हैं गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक ड़िएगा मिलते हैं अगले वीडियो में गाइस निया बाद